कि आज हम थोड़ा सा मौलिक अधिकार सीखेंगे मौलिक अधिकार के इंग्लिश क्या है तो फंडमेंटल राइट्स होती हैं मौलिक अधिकार के इंग्लिश होती हैं कि फंडमेंटल राइट्स fundamental rights अब मौलिक अधिकार क्या है इसकी जरूरत क्यों है यह क्या होता है इस इक बारे हमें देखना है यानि इसके अगर हम dimensions देखें तो पहला यह देखेंगे कि मौलिक अधिकार क्या है का दूसरा मौलिक अधिकार क्यों है कि तीसरा मौलिक अधिकार कय سमये चुनोतियां क्या है अब पांच वी चीजित देखेंगे कि अगर चुनोतीयं हैं, तो उसके लिए उपायर क्या है इन्हीं पांच डाइमस्ट पर हम देखें को ये तो मॉली का धिकार क्या है पहले इस पर देख्यों इसके तो किसी मानों समाज का या किसी मानों का मानों का विकास नहीं हो सकता उसको बोलते मौली का अधिकार है जैसे जीवन हुआ तो हमें अनीक प्रकार की चीज़ें चाहिए है कि हमें अपना विकास करना है विकास किस प्रकार के विकास करना है हमें अपना सामाजिक विकास करना है अब इस सामाजिक विकास करना है हमें आध्यात्मिक विकास करना है इसके अलाव हमें सांस्कृतिक विकास करना है हमें आर्थिक विकास करना है हमें राजनीतिक विकास करना है हमें मतलब प्रतेक्मानों को तो सामाजिक आध्यात में एक सांस्क्रितिक आर्थिक राजनेति की त्यादी शेत्रों में व्यक्ति अपना विकास चाता है सामाजिक शेत्र में कैसे कि हो सकता है कि कोई चाहे कि समाज में उसके प्रतिष्ठर है यानि कोई उसको ऐसा नहों कि आपमानित करके चला जाये समाज में हो सकता है कुछ ऐसे समूह हूँ जिनका लोग कभी भी आपमान कर देते हैं कभी भी जलील कर देते हैं उनको उनके अधिकार नहीं देते हैं उनके साथ समानता कभी वार नहीं वरतते हैं हो सकता है किसी को किसी का बहिशकरर कर दिया जाता हूं बहिशकर कर दिया जाता हूं यानि अपने समाज से उसको निकाल दिया जाता हूं कि जैसे कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई समाज में यदि कोई उस समाज के प्रतिमान यानि मूल को नहीं माना तो उसका बहुष कर दिया है फर एक्जामबल किसी छेत्र में मान लेजे कि चला है कि लड़का लड़की लिव इन रिलेशन्सिप में नहीं रह सकते हैं अगर नह को युवती और युवक को समाज से भाष्षकृत कर दें तो यह क्या हुआ एसको नहीं मिल पाया क्योंकि विवाह करना प्रेम करना उसका व्यक्तिका अधिकार हैं लेकिन उसको भाष्षकरार का सामना करना क्योंकि कि हो सकता है कि वह कि से डूसरे जाती के महिला तीL съ Champions कर लिया यह प्रेम कर रहा है कि तो सामाजिक विकास देंशाता है यानि उसका जो सामाजिक ओधिकार है वीवाह करने का शिक्षा पाने का उसका हेल्थ नियर्भ रहें है उसको लोग बेगारी बेकारी न कर वाएं अपनी सेवा न कर वाएं ऊसका मांसिक उत्रबण न करें उसके साथ सामाजिक न्याय कीये सोशल जस्ट्स करें हर सेक्टर में उसको अधिकार मिले हैं तो मौलिक अधिकार में यह तो मूल भूत अधिकार है कि व्यक्तिक जनम हुआ है तो उसको यह मूल अधिकार तो मिले कम सकम पता लगा कोई तथा कथित निशली जाती में पैदा हो गया और उसको केवल निशली जाती में जो कहने वाल पड़ जो है उसको दुनिया फहर के दों सजेलने पड़े तो क्या जीने का अधिकार केवल कुछ जातियों को है है समार्डब पाने का यह समाज में आराम से चैन्स आने जाने का यह उस सब कीछ ऑच्छे दिखाए ने इसका अधिकार के वोल क्या उची जातीयों को हैं समाज में जो भी पैदा हुआ है उन सब को इस बात का उमिद रहेगा कि उसके साथ सही ट्रेट किया जाए लेकिन समाज में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो उनके वह राइट्स नहीं देते हैं अधिकारों का उलंगन करते हैं परशान करते हैं प्रताडित करते हैं तो मूल अधिकार जो मतलब पैदा होने के बाद उसको बेसिक चीज़ एक दम चाहिए उससे ही वंचन कर देना उससे ही उसको निरुष सहित कर देना तो इसलिए चाहिए मौलीगा धिकल change दूसरा आध्यात्मिक में अगर अगर देखें तो भीक्ति चाहता है कि अपना बहुत्धिक करें मानसिक दिकास करें कि यानि वो जिस डिरेक्शन में सोचना चाहें वो सोचें अपने विचार रख सकें कि अच्छा या बुरा हो रहा है तो उसके प्रती उसके भी बातों को सुना जाएं गर्भे या संस्कृतिक शेतर में वो कुष नवचार कर सकें तो यह सारे अधियात में अधिकार हो सकते हैं आपने किसी भी धर्म को मानने का अधिकार हो किसी भी इस्ट या किसी भी देवी देवता को मानने का अधिकार हो आधियात में का अधिकार है कोई भी चाहेगा कि जो धर्म उसको अच्छा लगता है उसमें चला जाए जो जाती है उसको अच्छा लगती है उसमें रहे लेकिन जब किसे एक साथ धर्म के अधार पर बहिदभाव करना शुरू कर दें यानि किसी एक देश में यदि एक्स नाम का धर्म 80 प्रतिशत में है या 90 प्रतिशत में है और दूसरे धर्म 5-6 प्रतिशत इस तरीके से हैं कम में है तो हम चुकि ज्यादा मजबूत हैं तो उस धर्म को ज्यादा राइट्स न दें या उनके यह उनके जो इस्ट अस्थान है फर एक्जामपल जैसे मंदिर मस्जिद ऐसा कुछ होता है गुर्द्वारा है जहां पर पूजा करने जाते हैं उस पूजा अस्थाल को तोड़ दें या वो मालिय कुछ भी कर रहा है अपना अब पूजा कर रहा है या नमाज अदा कर रहा है कुछ भी कर रहा है तो उसमें जाके विखने डाले जैसे पाकिस्तान में एक वाल हुआ पेशले साल 2020 में कि पाकिस्तान की राधानी इस्लामाबाद में करीब 3000 हिंदू वह चाह रह कि ठीक है जाई है लेकिन वहां के मौलवे मुला ये सब जो थे अस्थानी लोग बुलूग इसका कड़ा विरोध की है और कहे अगर यहां पर क्रश्ण मंदिर बन गया तो समझे बहुत बुरा हो जाएगा ती मतलब कतल्याम मच जाएगा और थोड़ा बहुत जो बेस्मेंट गठीकार था वह वाइलेट हुआ यानि किसी आईसे देश में रहना जहां पर कोई धर में ज्यादा संख्या में है वो तुमको पूजा भी न करने तो व्यक्ति चाहता है कि उसको आध्यात में गठीकार मिलें भारत में भी ऐसा हो सकता है लेकिन ऐसा कभी मतलब उस तरीके कैसे कहने के संस्थागत तरीका हो तो ऐसा नहीं होता है कहीं कहीं मिल जाता है है कि कभी कभी हैं हमारे भारती समाज में यह परमपरह नहीं है कि עद्यात्मे का अधिकार मिले इसका प्रश्न उठता है प्रत्यक समुदाय में प्रत्यक धर में या अलग-अलग शेत्र में रहने वाले जो लोग हैं उनकी रहने का तरीका अलग है जीवन पध्धती है वह अलग-अलग है किसी में हो सकता है कि कपड़े पहने का कोच और हो कि उत्तर पप्देश बिहार में देखेंए तो महिलाइं अक्सर जो हैं पहनते हैं अगर नॉर्थ Amen से लाउ는지 रबंट में हैं तो वह अपने रंग बिरंगे बहुत अच्छे परिधान पहनते हैं। कि फिर ऐसी ही एक तो हो गया कपड़े में है आधान में हम एक हान पान में上 सकता है जैसे जो नधी के किनारे जो समुद्र के किनारे रहता है तो उसके खानपान में बेसिक चीज़ सामिल होगा मशली क्योंकि मशली वहां पर अबेंडेंड मातरा में उपलब्ध है तो जहां पर जिस भोज परदार्थ की उपलब्धता होती है वहां के लोगों का बेसिक आहार होता है जैसे यूपी में बिहार में बेसिक आहार है चावल क्योंकि यहां पर चावल का उत्पादन ज्यादा होता है लेकिन तठी शित्र में जहां पर चावल का उत्पादन नहीं होता है वहां पर यह नहीं होता है या कहें मशली का उत्पादन ज्यादा होता है तो वहां के भोजन में जो मशली है वह बेसिक आइटम होगा खाने के लिए तो मशली जो है उनकी आहर का मतलब भूजन का मुक्ष आहर होगा इसी प्रकार से अगर हम हैदरबाद में देखें तो हैदरबाद की क्या जिश्वेगास है बिरियाने है फिर लद्दाख में देखें यह नौर्थ इस्ट में देखें तो उनका अपना स्थानी हो सकता है जो जैविक प्रकार के और्गेनिक फूड होते हैं उनका सेवन करते हैं यानि जो हेल्थ के लिए बिल्कुल भी नुक्सान देना हो शहरी इलाकों में हो सकता है खान्पान का तरीका हो कि वह फास्ट फूड पे ज़्यादा ध्यान देते हों क्योंकि शहरे जीवन फास्ट होता है तेज होता है उनको ठहर करके कहीं खाने का या ऐसे करने का समय कई बढ़ना मिल पाएं तो पैकर वा लेंगे या कुछ फास्ट फूड मंगवा लेंगे उसको खा लिए ऐसे ही दक्षड भारत में या गुजरात में इडली डोसा थापला यह सब खाने का रिवाज हैं तो अब मान लेजिए किसी एक देश में किसी एक प्रकार की कपड़े पहनने वालों की संख्य जादा है कि अब वह चला गया मालीजी सपोस कि किसी भारत में मालीग एक जापल की समझने के लिए कि उत्तर भारत में संख्य जादा है वहाँ पे महीलाएं यह पुरुष जो है पहनते हैं कपड़ा पहंते हैं इस तरीके से पैंट शेंट माल यह पहनते हैं यह महीलाएं और दक्ष कि इस तरीक सी कपड़े नहीं चलेंगे या मालिग कि ग्रामेड शेत्र में संखिया मारे अभी जादा है टेश्टी एट परसें पीपल जो है अभी भी ग्रामेड शेत्र में रहते हैं गाउं में कपड़े पहनए रिवास है कि पूरे अपने बदन को धक कर के रहते हैं अक्सर करके महिलाएं की बात कर रहे हैं शाहरी शेतर में गए पतला गांगा नौइडा गए दिल्ली गए या ऐसे और बड़ी महानगर में गए मुंबई गए वहां महिलाएं जो है आधा कपड़ा पहनी हुई है चौथाई कपड़ा पहनी हुई है जिसमें यह नहीं कि शाहरी शेत में जाते हैं तो वहां पर महिलाओं को साड़ी देते हैं अब वह तुमाली उनके बचकानी हरकत थे के साड़ी दे रहे हैं लेकिन अगर संगठित हो करके कि हम इनको साड़ी पहना के रहेंगे अब 50 लोग समूस अड़क के निकल जाए सबको साड़ी पहना के रहेंगे ऐसे नहीं चल पाएक भारत में यानि उनके बेसिक कपड़ा प पहने इसका डिसीजन लेने वाले आप कौन होते हैं हम क्या खाएं क्या ना खाएं इसका डिसीजन लेने वाले आप कौन होते हैं मतलब चुकि आप संख्या में ज्यादा हैं आप समूर्द हैं तो हमारे खाने पाने पीने का डिसीजन आप लेंगे क्या पहने इसका कि ये रहा हो सकते हैं जीवन जीने कारी कि में खान पान कपड़े त्योहार मनाने तरीक्षा इतियाद चीजें शामिल होती हैं तो प्रतिव्यक्ति चाहता कि वह अपने हिसाब से करें उसको अधिकार मिले हैं तो एकदम मूल अधिकार है क्या कपड़ा पहिन नचारा है तो तो यह तो मूल अधिकार का उल्लंगन होगा कि इसके लावा आर्थिक्षेत्र में कि आर्थिक्षेत्र में अधिकार क्या हो सकते हैं कि प्रतेग व्यक्ति को रोजगार चाहिए जीवन चलाने लिए पाइसा चाहिए कि अब किसी लोगों को जो है रोजगार करने मौका न दीजाए आर्थिक्षेत्र कमाने का उसाद न दीजाए यानि काम करने कदिकार या अवसर पाने कदिकार राइट तु अपॉर्चॉनइटी कि एधिकिन करना किसके पास जो योग करना कोई चाहता है कोई चाहता है कि लेकिन आ लेकिन या को चाहता है कि पढ़ाई कि युक्त इतना रखाका यहाएó तो कहेंगे परंप्रागत रोप से पढ़ायी करने का ठीकर नहीं तो इसका आप ने छहीं लिया उसकी पास बहुत धिक शम्ता थी वो पढ़ा सकता था आप ने सिर्फ ज्याती को देख करके उसको आदिया ऐसे ही शायद 2019 के 2020 का एक्जामपल है बनारस हिंदो विश्विद्याले में बीचियों में एक अधियापक जो कि मुस्लिम धर्म का था और वो संस्कृत भाशा में अच्छे से पढ़ाई किया परिक्षा दिया पास हुआ प्रोफेसर बना लेकिन वहां के लोगों ने मतलब नहीं है भाशा च्छेत्र की मोंथाज है ऐसाथ नहीं कि और दू के वल मुसल्मानों के लिए है। और सन्सृत के वल हिंदू के लिए.. इंग्लिश के वल इससाइयों के लिए हैं। है वह छेत्र के हिसाफ से भाशा डेवलप होती है जो सकता है कि अधर महिलाएं पाकिस्तान में हो सकता है कि थोड़ा भारत में भारत की पंजाब में लोग पंजाबी बोलते हैं पंजाबी भाशा बोलते हैं पाकिस्तान के भी पंजाब प्रोविंस में लोग पंजाबी बोलते हैं अब कर देने पंजाब के वल सिखों के लिए हैं मतलब पंजाबी भाशा है के वल सिखों के लिए तो ऐसा नहीं है पंजाबी भाषा उस शेखर विश्षेश में बोला जाता है जहां पे सिख धरम मुखा उसे डैवलब हुआ है है ब पाकिस्तान बढ़के चला गया उसमें तो आधा पंजाब चला गया पाकिस्तान में अब और इनकी भाषा हम नहीं बोलने मैं पंजाबी नहीं चलेगा तो ऐसा थोड़ी नहीं होगा है ऐसी धर्म के भाशा क्या धर्म को बेज बना करके उनको उनकी आवसर से वंचित कर दिया गया मतलब करने का प्रयास किया गया हमारा समयदान इतना मजबूत है कानून वे उस्ता इतनी मजबूत है कि ऐसा जो साम प् गया तो उनके चक्कर में पड़ती है हमारी डेश हमारा समयदान हमारे कानून हमारे देश के संस्क्रिती इतनी मजबूत है कि सबी का उसर दें कि हम ज्यादा है तो हम यह पढ़ाएंगे तो आर्थि कौछ भी काम करने कदेगार में काम बी ऐसा नहीं हो सकता है कि कुछ भी करने लगे जैसे मान लगे यह काम करने में आपको गुश्श्चेट कर दिये मंने आपको डॉक्टर बनना है ठेक बन जाए लेकिन आपkin Campus खोल लिए दवाई बाटे जा रहा है आपको एक क्राइटीरिय जो है फुल्फिल करना पड़ेगा आपको डाक्टरिक पढ़ाई करने पड़ेगा जो भी निश्यत है भी फार्मा डी फार्मा एम फार्मा या मद्वी एस यह कुछ बेवर शोटी पढ़ाई बेसिक डिप्लोम होनी चाहिए और और सभी को मिलेंगे और कोई भी आगे बढ़ सकता है इसे बहुत है अगर बात करने तो यह काम करने का धिकार जैसे महिलाओं को जो है अक्सर करके सरकारी नवकरियों या प्राइवेट सेक्टर्स में नियोजित करने से बहुत सारे परिवार हिचकी जाते 材 हैं थो महिलाओं किवल लिंग के कारण महिला आइए्स कारसं को काम करने का उस्वर न दिया बाहर ना जाने दिये जाए वह चौला चोगho का खाली करते रहे तो कहें का यह день Ham करने कि पृफ्ष्णु का में करेंगे मैं मैं कर सकती है अगर 140 करोड की आपादे में एक लाख लोग अगर अच्छे नहीं है ये एक लाख लोग कुछ अपराधी किसम के हैं तो केवल इन एक लाख के कारण हम 50 करोड जो करेब 65 करोड की महिलाएं हैं उनको अधिकार नहीं देंगे कि यह हैं क्योंकि निजनी किसे साथ बूरा बटाओ कर सकता है आफसरे करोड लग भग तेरश ऋटकरण महिला सब्सक्रोड कर सकता है अब इस समय से कुछ पूश्ज कुछ महिलाएं एसी हो सकते हैं कुछ पुलुष ऐसे हो सकते हैं एग दो लाग सं में जो महिलाओं के साथ बूरा बरताओं कर सकते हैं आज अब इन एक Λाlor के चक्कर में इन 63 करोन की गारлек Зञेंद़ी अच्छा जीवन जीने का धिकार है उनको बच्पन से उनको जो है कुछ नहीं कि ना पढ़ाए न लिखाये कुछ नहीं कि बाद में विवा हुआ अपने हस्बेंट के उपर पूरी तरह किस निर्भर हो गई वह अब हस्बेंट जो कहेगा वह वाइफ को करना पड़ेगा के नाम आनता का दिखार बढ़ेगा आगर जो है मेर्वोन कर देगा है अगर Stay है अगर जाद अच्छ द आइब का है तो बहुंगकर कि नहीं इसको मोखा देगा विवाह कि वाद मोखा देगा कि आ बढ़िया आगे बढ़िया लेकिन ऐसे थोड़ी चलेगा कि पहले पिता की सत्ता थी बाद में हस्बेंड की सत्ता हो गई तो पित्र ही तंत्र हो गया पूरा पूरा सोसाइटी जो है पिताओं से चलता है पुरुषों से चलता है तो यह काम करने का दिकार आउसर पाने का दिकार आगे बढ़ने का दिकार सभी को है और इन कुछ जो आसमाजिक तत्व हैं के चक्कर में 63 करोड की आबादी को गर्थ में ने लगे हो सकते हैं और राजनीती अधिकार राजनीती अधिकार मतलब यह हुआ कि जो लोग हैं था देश में डेमोक्रासी है तो डेमोक्रासी में कोई पी चुनाव लड़े जो है सब्सक्राइब नीतियां बनाए देश का शासन चलाने में वह भागिदार बने इसके लिए चुनाओ करने का अधिकार सभी आकु यानि कि değil कोई गंभीर whispering किसम का व्यक्ति ना ऐसे कुछ criteria होंगे लेकिन बेसिक रुप में देखें चुनाओ करने राइट तो वोट चुनने अधिकर सभी को प्रवाइड किया जाएं किसी को भी चुनाओ लड़ने का धिकर दिया जाएं कि अब तो कुछ क्राइटीर जात धर्म लगा करके कि नहीं आप नहीं बन सकते अइसा ना किए यह तो इन ही को बोलते मुझा अधिकर बेसिक लिए जो किसी भी व्यक्ति के सामाजिक आर्थिक राजनीतिक बौध्धेक सांस्कृतिक विकास के लिए एक दम बेसिक चीज्ज जो है मौली क अधिकार कि और दूसरा मौली अधिकार क्यों तो मौली की अगर किए तो कंझ क्वें इसलिए क्योंकि देश में सभी लोग हैं अगर सभी लोग मिल करके सभी को अधिकार मिलेंगे तो एक शांती पूर्वक समाज के स्थाबना की जा सकेगी जिसमें किसी साथ भेदभाव नहीं हो रहा है सब हैं लोग मिलकरकी काम करेंगे। तो देशों कराष है वह दृतगती से ऐसे होगा किसीु सैथày करोड महिलाओंगों और दभा देंगे घौष्छ रहेएं टो ससत्तर करोड के साथ मैं चाहिए नहोता तो अदियू करति थे आओर जो है अधिकार इसलिए चाहिए एक लोग अपनर विकास कर सकें और देश क विकास कर सकें तो बेसिक से मतलब यह हैं और भी डाइमेंशन सो सकते हैं उस पर डिस्कॉसन करना भी जो है इतना बेसिक चीज संगा रहा है ताइए समाज में शान्ती रहें सभी लोग बंधुत्व के भावना से आगे बढ़ सकें विकास कर सकें यह सारी चीज़ें यह जो मौली का धिकार है क्यों कैसे दिये जाएं तो कैसे दिये जाएं इसके लिए हमारा एक सम्विधान बना हुए भारत के सम्विधान इसमें मौ समाज में जो शिक्षा है या जो जागरूपता है जागरूपता इसका अस्तर बढ़ाया जाएं क्योंकि जैसे इसे लोग शिक्षित होंगे जागरूप होंगे वो इस विचार से बाहर निकलेंगे कि किसी को दबाना चाहिए शिक्षित समाज लगबग हमेशे यह चाहेग सभी लोगों विकास हो है तो इसलिए शिक्षित करें जागरूप करें लिए प्रदत्त मौलिक अधिकारों करके करें इंपलिमेंट किया जाएं हैं है तो यह दो तरीके रहे हो सकते हैं मौलिक अधिकार दिलाने के मौलिक अधिकार के सामने चुनावतियां क्या है तो चुनावतियां एक है रोड हिवादी जो रोड हिवादी विचार है यह बहुत बड़े चुनावति है रोड हिवादी विचार में जैसे बहुत सालोग जातिवाद जातिवादी होते हैं हमारा जातिवादी नीच है यह प दबाते हैं अई पूरे कदिकरम है को वादा एक्दम बेसिक बात कर वां है कि इसे एकडम हर चीज़ में एकडम वह नहीं कह सकते कि हाँ ब्रामर ठाकुन भी दबाते हैं इसा नहीं है लेकिन बेसिक जो बात है वह कि शब्सॉज ब्रामर्ण दबाया यादो को यादो दबाया मौलीजे की महण को महा रिया को जो मालीजे की हरजन को यानि पूरा एक्दम करम है जैसे हम यह नहीं कह सकती कि अरे मौर्या का तो बड़ा सामाजिशन नुक्सान हो रहा है या दो लोग दबा रहे हैं यह भी दबा रहे हैं अपने नीचे वह रहा है यह उप्रावला इन सब को दबा रहा है नीचे वहला अपने नीचे के सब को दबा रहा है यह वहला अपने नीचे दो लोग दबा रहा है यह और अखेवल इसको दबा पा रहा है फर्क इतना है कि कुछ लोग जादा लोग दबा पा रहे हैं कुछ लोग कम लोग दबा पा रहे हैं लेकिन दबा रहे हैं सभी एक सब्सक्राइब कानुन का अनुपालन ठीक प्रकास नहीं हो पता है कई बार तो यह सब मुली का दिकार अव्यक्ति का अपस्तंग बनाने का कहीं आने जाने का रोजगार करने का जीवन जीनी का दिकार काम करने का अधिकार कि है ना सांस्क्रितिक विकास करने का दिकार शिक्षा पाने का दिकार शोशड नहुपाय इसके विरूद अधिकार है तो यह हमने देख लिया कि मूल अधिकार क्या है क्यों आना चाहिए कैसे आ सकता है तो इसमें जो है इतने ही बातें करना वाजिब रहेगा बाकि स्वातंत्र नियाय पालिका क्या है यह अच्छा विश्या है संचार माध्यम क्या है तो इसके बारे हम देखेंगे बाद में इसमें तना है धन्यवाद क्या है